हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका TINKAL KI RASOI में। चलिए आज हम बनाते हैं पोहे की kachori. एकदम यूनिक सा रेसिपी है, आज से पहले आपने कभी नहीं खाया होगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले करना क्या है कि पोहा लेना है और इसे हम एक बर्तन में डाल देंगे। और बर्तन में हम डाल देंगे पानी, जितना में कि हमारा पोहा अच्छी तरह डूब जाए, क्योंकि पोहे को हमको अच्छी तरह भिगाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने पोहे में पानी डालकर इसे मिला लिया है। दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पर हमारा पोहा अच्छी तरह फूल गया है। अब इसका हम पानी निचोड़ कर एक बर्तन में रख लेंगे। तो यहाँ पर हमने पानी निचोड़ कर पोहे को रख लिया है। अब इसमें जाएगा नमक। नमक थोड़ा सा कम ही डालिएगा क्योंकि हम स्टफिंग में भी नमक डालेंगे। अब इसे हम आटे की तरह गूँथ लेंगे। आप टेंशन ना लें, आसानी से गूँथ जाते हैं। अगर आपके घर में सिलवट्टे हो तो आप उस पर पीस भी सकते हैं, कम मेहनत लगेगा आपको, या फिर मिक्सर जार में भी चला सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा आटा तैयार हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी लगाकर छोड़ देंगे। फिर हम पैन को गैस पर रख देंगे और इसे अच्छी तरह गर्म होने के बाद डाल देंगे सरसों का तेल। एक हरी मिर्च को काट कर डाल देंगे। फिर हमने यहाँ पर कैप्सिकम और प्याज को अच्छी तरह काट लिया है बारीक। अब हम कैप्सिकम और प्याज को अच्छी तरह भूनेंगे जब तक कि इसका कलर जो है वो चेंज ना हो जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा प्याज और कैप्सिकम अच्छी तरह भून गया है। अब इसमें बॉईल किया हुआ आलू डालेंगे। अब मसाले में यहाँ पर जाएगा चिली फ्लेक्स, एक चम्मच चाट मसाला, थोड़ा सा डाल देंगे रेड चिली पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और जीरा और काली मिर्च का पाउडर डाल देना है। डालकर इसे हम अच्छी तरह मिला लेंगे। स्टफिंग को एकदम हम सिंपल रखेंगे और मसाले का इस्तेमाल ये हम थोड़ा थोड़ा किए हैं, ज़्यादा मसाला इसमें नहीं डालेंगे। अब हम इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। पाँच मिनट तक इसे भून लीजिए बस। ये लीजिए हमारा स्टफिंग तैयार हो गया है और यहाँ पर हमारा आटा भी सेट हो गया है। थोड़ा सा हाथों में तेल लगाकर हाथों से इसे थोड़ी देर मसल लेंगे ताकि ये थोड़ा सा और मुलायम हो जाए। अगर आपको पोहा का डो थोड़ा सा हार्ड लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छी तरह गूँथ सकते हैं ताकि ये अच्छी तरह सॉफ्ट हो जाए। पोहा है इसलिए थोड़ा सा पानी सोख करेगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बनेगा भी इसका टेस्टी सी रेसिपी। अब इसका हम एक शेप देंगे। जिस तरह हम लिट्टी बनाते हैं ना, सेम वैसे ही हम इसका एक कटोरी बना लेंगे। अब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे और इसे अच्छी तरह पैक कर लेंगे। अगर थोड़ी बहुत क्रैक भी आए तो आप टेंशन ना लें, थोड़ी बहुत होता है, लेकिन आराम आराम से करेंगे तो ये हो जाएगा। अगर आपको इस तरह थोड़ा सा दिक्कत लग रहा है तो मैं आपको एक और तरीके बताऊंगी, एकदम आसान वाला। तो यहाँ पर हमने ना थोड़ा सा छोटा सा लोई लिया था, इसे ना हाथों से इसे दबा दिया है। इस पर स्टफिंग को डालकर दूसरे लोई को जो हमने बेला हुआ है उसको ऊपर से रख कर इसे चिपका देंगे। देखिए हो गया ना, एकदम आसान सा है। मैं आपको दूसरे बार भी दिखा कर बता देती हूँ। तो हाथों से ही आराम से हो जाएंगे, बेलन की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतने मुलायम होते हैं ये।
तो छोटा छोटा लोई लेंगे, दोनों बराबर होना चाहिए ताकि एक दूसरे में चिपक जाए। बीच में स्टफिंग को डालकर इसे हम सील कर देंगे। साइड में थोड़ा थोड़ा अच्छी तरह दबा दीजिएगा ताकि ये खुले ना। अब इसे हम गर्मा गर्म तेल में फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा तेल ज़्यादा ही गर्म रखिएगा क्योंकि ये जितना गर्म तेल रहेगा बढ़िया उतना ही जल्दी ये फ्राई होगा। अब इसे हम पलट लेते हैं। अब हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छी तरह फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसके कलर पर मत जाइएगा, ये अच्छी तरह पक चुका है, अच्छी तरह कुरकुरा हो गया। कुरकुरा इतना होता है कि पूछिए ही मत। अब इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च भी हम फ्राई कर लेते हैं, फ्राई करके निकाल लेंगे। ये लीजिए हमारा गर्मा गर्म kachori बनकर तैयार हो गया है। तो देखा आपने कितना आसान है पोहे की kachori बनाना। अगर आपके घर में पोहे हो तो आप भी एक बार घर पर ज़रूर बनाइएगा, यकीन मानिए आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, बड़े बच्चे सबको पसंद आता है। तो आप इसे गर्मा गर्म सॉस या चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही एक नई रेसिपी के साथ। तब तक ले बाय।